आप देख रहे हैं एवन उशाराव मेडिया पर एक अच्छी सी तालिया बजा करिये इसलिए तालिया बजाईए कि आजकल शादियों में तो लोग ना जाने कौन कौन सा फक्षन करते हैं लेकिन उन्होंने अदब की शमा रशन की है हम अरुदू नहीं पढ़ते तो हमरा एमान दूस नहीं हो सकता कोकि तमाम मुर्दू की किताबें हमारे एमान सा इसमें आई हुई है आईए यहां से मा के हवाले से मौतरण मारिफ सिद्धिकी साहब ने कुछ शेर सुनाया था तो मा के हवाले से चार-चार चार गता सुने कि फिक्र उसको हमेशा होती है और हो मुसीबत में उसका बेटा तो मुसीबत में उसका बेटा तो बहुत शुक्रिया वई बहुत शुक्रिया आपको आज और अच्छी शायरी सुनने को मिलेगी अभी हमारे शादा बाजमी साथ की फिक्र उसको हमेशा होती है चैन से कब कहां वो सोती है हो मसीबत में उसका बेटा तो मा मुसले पे बैठी रोती है चार मिस्रे और किफ याद रख मा को गर सताएगा याद रख मा को गर सताएगा तेरा रब तुझे से रूट जाएगा अए वजब माँ की तु दूआ ले ले जिन्दगी बहुतु मस्कुराएगा नहीं यह मुशारा दो दूर चलेगा नहीं नहीं आप गवराईए नहीं हम लोग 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 अच्छा यह नहीं शुरूँ क्या बात है आओ बहुत शुक्रिया जी बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग अपनी मुहम्पतों से सुनें हैं सुनें यहां से कि मेरा दिल और मेरी जान होई हो जैसे मेरा दिल मेरा दिल और मेरी जान होई हो जैसे सच कहूं तुम मेरी पहचान होई हो जैसे मेरा दिल और मेरी जान होई हो जैसे सच कहूं तुम मेरी पहचान होई हो जैसे आदिव सहाब आज हातों में तस्वी डुपटा सर पे आज हातों में तस्वीर डुपट्टा सर पे आज लगता है मुसल्मान हुई हु जैसे बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा आप सुनने हैं जी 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 बहुत शुक्रिया यहां से एक मतला एक शेय सुनें कि तुम्हारी वेश्मी जुल्फों में आके तुम्हारी वेश्मी जुल्फों में आके मैं दुनिया भूल बैठा तुमको पाके मैं दुनिया भूल बैठा तुमको पाके बहुत दिलकश नजारा मिल गया था सनम मुझको तेरे पहलू में आके बहुत दिलकश नजारा मिल गया था सनम मुझको तेरे पहलू में आके बहुत ही बेमज़ा ये जिन्दगी थी सुकु मिलने लगा सजदे में जाके बहुत ही बेमज़ा ये जिन्दगी थी सकू मिलने लगा सस्दे में जाके और ये शे सुने मकड़ा आपके हवाले से वो जब रूठा उसे मैंने मनाया वो जब रूठा उसे मैंने मनाया निदामत के वजब आंसू बहा के बहुर शोरी आप उसके बाद सुभा नल्ला